नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार और आप हैं Bihari news के साथ। नीतीश सरकार ने मुखिया को अब बड़ी जिम्मेदारी दे दी है। बिहार सरकार ने बड़ा निर्णय लेते हुए अब पंचायत सरकार भवन के निर्माण की जिम्मेदारी अब ग्राम पंचायतों को ही देने का फैसला लिया है। इस कार्य की सरकार ने मुखिया द्वारा कराने का निर्णय लिया है। 1435 पंचायत सरकार भवनों का निर्माण पहले चरण में एजेंसियों द्वारा कराया गया था, जिसमें लागत भी बहुत आई थी। इसी अनुभव को देखते हुए सरकार ने पंचायत सरकार भवनों के निर्माण की जिम्मेदारी ग्राम पंचायतों के मुखिया को सौंप दिया है। एक वर्ष में भवन के निर्माण का लक्ष्य दिया जाएगा। इसकी रूपरेखा MANREGA योजना से तैयार की जाएगी। इसमें उनको एजेंसी या ठेकेदार को दर भी नहीं देना होगा। पंचायतों द्वारा निर्मित होने वाले पंचायत सरकार भवन के निर्माण की लागत में भी 30 लाख की बचत होगी। अब एक पंचायत सरकार भवन के निर्माण पर 1 करोड़ 14 लाख रुपए खर्च किए जाएंगे। पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव अमृत लाल मीना ने बताया कि 1 जून को मुखिया के साथ पंचायती राज विभाग की कई योजनाओं को लेकर वीडियो कॉन्फ्रेंस किया जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य में 6 पंचायतों का एक क्लस्टर तैयार किया जाएगा। भवन निर्माण के लिए मुखिया को 6 से 7 लाख अग्रिम राशि दिया जाएगा। पहले चरण में 1435 भवनों को बनाने का काम वर्ष 2012-13 में शुरू किया गया था, जिसमें 1070 पूरा हो गया है। नए भवनों की बाउंड्री का निर्माण MANREGA से किया जाएगा। सरकार पंचायत के अकाउंट में 6 से 7 लाख रुपए एडवांस देगी और प्लिंथ तक निर्माण के बाद आगे का भुगतान किया जाएगा। पंचायती राज विभाग के प्रधान सचिव AL Meena ने कहा कि पंचायती राज विभाग के तहत पेयजल निश्चय योजना और गली नाली पक्कीकरण योजना के तहत बनाई गई योजनाओं को दीर्घकालीन मेंटेनेंस का निर्णय किया गया है। इसके लिए हर घर से प्रतिदिन 1 रुपए वसूलने को कहा गया है। इस व्यवस्था से हर वार्ड में सालाना 60,000 रुपए की व्यवस्था हो जाएगी, जिसमें राज्य सरकार के 12,000 रुपए अंशदान करेगी। इस प्रकार हर वार्ड में 72,000 रुपए से योजना का मेंटेनेंस किया जाएगा। वे मोटर ऑपरेटर कम प्लम्बर की खुद नियुक्ति करेंगे और बिजली बिल का भुगतान भी करेंगे। तो ये मुखिया लोग को मिले बिहार सरकार का एक बड़ा तोहफा है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। शुक्रिया।